भारत और साउथ अफरीका के बीच पहला T20 मुकाबला 15 सितंबर को धरमशाला के स्टेडियम में खेला जाएगा और दोस्तो आज इस वीडियो में हम इस पहले T20 मुकाबले की आपको बिल्कुल नई टाइमिंग्स के बारे में बताने वाले है और साथ ही साथ बताने वाले है वेदर रिपोर्ट के बारे में और साथ ही साथ कुछ उन बड़ी बड़ी खबरों के बारे में जो इस मुकाबल हो कि भारतिया टीम पहले मुकाबले में एक बड़ी ही जबरदस जीत हासिल करें तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक अभी कर दीजिए और क्रिकेट की हर खबर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन को दबाना ना भूलिएगा तो दोस्तों अच्छी नहीं निकल कर आ रही है दोस्तों आप जानते हैं कि यह मुकाबला धरम शाला में खेला जाएगा और धरम शाला में हिमाचल परदेश में है वहां का वैदर हमेशा से ही थोड़ा ओवर कास्ट रहता है इस मुकाबले में भी ओवर कास्ट कंडिशन की ही उमीद कर हम इस मुकाबले से कर सकते हैं तो दोस्तों पूरी तरह से बारिश का डर इस मुकाबले से अभी भी नहीं टला है तो दोस्तों अब अगर इस मुकाबले की टाइमिंग्स के बरहें बात की जाए तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो वेस्ट इंडीज में जो मैचिस हो रहे उनकी टाइमिंग्स बड़ी अजीब हो रही थी परन्तु दोस्तो अब भारतिया टीम अपने घरेली उमधानों पर यह सीरीज खेलने वाली है और अब भारतिया समय के अनुसार ही आपको यह सभी T20 मुकाबले शाम को 7 बजे अपने TV और मोबाइल पर लाइव देखने को मिल जाएंगे तो दोस्तो हाला कि जादातर मैचिस भारत में 8 बजे शुरू होते थे परन्तु यह 3-3 T20 मैचिस चात बजे शुरू होने वाले हैं तो दोस्तो अब कुछ बड़ी-बड़ी खबरों के बारें बात करें तो दोस्तो जो सबसे पहली खबर निकलकर आ रही है तो दोस्तो वो आ रही है केल राहूल को लेकर दोस्तो भारतिय टीम के लिए जो ओपनिंग करते हैं तो सलामी ओपनर्स वो रूहिच शर्मा और शिकर धवन है हाला कि दोस्तो शिकर धवन का फॉर्म पिछले कुछ काफी टाइमों से पूरे वेस्ट इंडीज दोरे की बात करे तो कुछ जादा अच्छी नहीं चल रही है अब तो टेस्ट स्कौर्ड में से भी केल राहूल को ड्रॉप कर दिया है और इस वक्त ऐसी खबरे निकल कर आ रही है कि पहले टीरवने मुकाबले में केल राहूल को मोकार नहीं मिलने वाला है तो दोस्तो यह थी पहले टीरवन मैच से जुड़ी सारी जानकारी तो दोस्तो आपके हिसाब से कौन सी टीम इस मुकाबले में जीत सकती है नीचे कमेंट करना ना भूलिएगा अगर वीडियो पसंद आइस वीडियो लाइक कीजिए जाजार आपने सब्सक्राइब कीजिए और क्रिकेट की हर खबर जानने क के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन को दबाना ना भूलिएगा